तो भैया जी जेईई मेंस और नीट में एक छोटा सा टॉपिक इस बार ऐड हुआ है और ये जो टॉपिक है ना, ये हमें समझना है कि भाई ये है kinetic study of reaction of iodide ion with H2O2, ठीक है। प्रैक्टिकल chemistry का टॉपिक है और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप ये कहो कि एक चीज ऑब्जर्व करना, इस बार जो है ना नीट के सिलेबस में और जेईई मेंस के सिलेबस में दोनों में जो प्रैक्टिकल टॉपिक है ना उन पर ज्यादा फोकस किया गया है, तो पॉसिबिलिटी है भैया यहां से क्वेश्चन आने की। और देखो कि बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है, आसान सा टॉपिक है, तो इसको भी हम यहीं पर कवर करते हैं, इसको भी हम यहीं पर पढ़ते हैं। तो नेक्स्ट जो टॉपिक रहेगा वो यही है कि भैया kinetic study, kinetic study of reaction of I minus ions with H2O2 at room temperature, ठीक है। तो रूम टेम्परेचर पर हमें क्या करना है, एक तरीके से आई माइनस आयन की H2O2 के साथ Reaction की काइनेटिक स्टडी करनी है, ठीक है। और भाई पूरा एक्सपेरिमेंट है, पूरा एक्सपेरिमेंटल है, ठीक है। अब ये जो टॉपिक है ना, इस टॉपिक में जो है वो आपको देखो मैं कुछ डेटा बताऊंगा, क्योंकि डेटा कलेक्शन तो कहां से होता है, एक्सपेरिमेंट से ही होता है। क्वेश्चन जो बनेगा वो थ्योरेटिकल क्वेश्चन बनेगा, <coughs> न्यूमेरिकल्स <coughs> यहां से नहीं आएंगे, ठीक है। अब ये होता क्या है इसको समझना कि भैया जी बात ऐसी है, मैं पहले आपको रफली बता देता हूं, आइडिया दे देता हूं कि Reaction आई माइनस की जब होती है H2O2 के साथ, ठीक है, और Reaction होगी एसिडिक मीडियम में, तो आई माइनस जो है ये आई टू में कन्वर्ट होता है और H2O2, क्योंकि यहां पर ये तो क्या है आर ए और ये क्या है ओ ए, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट। तो जो H2O2 है ये एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो इसका ऑक्सीडेशन कर दिया, खुद का क्या हो जाएगा रिडक्शन हो जाएगा, और खुद का रिडक्शन होकर ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, H2O में। अब हमें ये बताना है कि इस Reaction में जो है अगर हम आयोडाइड की कंसंट्रेशन इंक्रीज करेंगे तो इस तरफ जो है वो ये Reaction की रेट क्या होती है, इंक्रीज होगी। इसको एक्सपेरिमेंटली प्रूफ करना है आपको, जो वो आप लैब में जाओगे, लैब में जाके ये चीज एक्सपेरिमेंटली प्रूफ करोगे, आपको सारी चीजें मिलेगी, आयोडाइड H2O2, और एक्सपेरिमेंट करके बताना पड़ेगा कि अगर आपने आई माइनस की कंसंट्रेशन को इंक्रीज किया है तो Reaction की रेट क्या हो गई है, बढ़ गई, Reaction तेजी से हो रही है। इसको एक्सपेरिमेंटली प्रूफ करना है। तो मैंने कहा ना कि ये पूरा एक एक्सपेरिमेंट है और इस एक्सपेरिमेंट को हम जो ठीक जैसे आपने याद करो, आपने ट्वेल्थ क्लास में जो फाइल मेंटेन, या तो आप ट्वेल्थ में हो तो आप आगे ये एक्सपेरिमेंट करोगे, और अगर आप ट्वेल्थ में नहीं हो तो आप ट्वेल्थ पास कर चुके हो, तो इसका मतलब आपने ट्वेल्थ में एक्सपेरिमेंट किया होगा, तो जब किया था तो फाइल बनाई होगी। हालांकि जो है ये सारा काम फॉर्मेलिटी के लिए होता है, क्या करें, अपना एजुकेशन सिस्टम ऐसा ही है, ठीक है। एक्सटर्नल आता है, उसको जो है वो टेबल के नीचे से एक लिफाफा पकड़ाया जाता है और जो है वो नंबर देके चला जाता है। ये तो हालत है हमारे एजुकेशन सिस्टम की, ये तो बोर्ड है। तो प्रैक्टिकल जो है वो प्रैक्टिकल के नाम पे जो है वो कुछ नहीं करवाया जाता वास्तव में स्कूलों में, ठीक है ना। तो होता यह है, करवाना चाहिए, मेरा यह मानना है प्रैक्टिकल करवाना चाहिए।
तो आई माइनस Reaction करवाई H2O2 के साथ, ठीक है। तो हमारा इसमें एम क्या है, जब फाइल आप मेंटेन करते हो तो उसमें लिखते हो ना एम सबसे पहले, फिर रिक्वायर्ड अपरेटस क्या क्या आपको चाहिए, फिर इसके बाद में जो प्रोसीजर क्या होता है, कंसेप्ट क्या होता है, ऑब्जर्वेशन क्या होते हैं, प्रिकॉशंस क्या होते हैं, ये सारी चीजें हमें लिखनी है यहाँ पर। तो आप यूँ समझना कि भाई हमारा यहाँ पर एम क्या है, तो भैया जी एम ये है to prove, to prove that on increasing, on increasing concentration of iodide, iodide ions, the rate of reaction between I minus and H2O2 will increase. ठीक है, ये हमारा मोटिव है कि इसको एक्सपेरिमेंटली हमें प्रूव करना है कि भैया iodide ion की कंसंट्रेशन अगर आप इंक्रीज करोगे तो यहाँ पर रेट जो है वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। अब कैसे होगा ये काम, समझना जरा कि भाई इसके लिए आपको क्या-क्या चाहिए, पहले हम ये समझते हैं। रिक्वायर्ड अपरेटस क्या है, रिक्वायर्ड अपरेटस, ठीक है। तो भैया देखो क्या-क्या चाहिए, तो कुछ एक पॉइंट है जो कि आपको ध्यान में रखने हैं। सबसे पहले तो आपको चाहिए चार तो चाहिए कॉनिकल फ्लास्क, कॉनिकल फ्लास्क। हालाँकि हम जब एक्सपेरिमेंट करते हैं तो तीन में भी काम चल सकता है, लेकिन हम किसी भी एक्सपेरिमेंट की एक्यूरेसी के लिए उसको जितनी ज्यादा बार रिपीट करें ना तो उतने ही बढ़िया रिजल्ट आपको मिलते हैं। एरर की पॉसिबिलिटी उतनी कम होती है और एवरेज एरर जो है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो चार बार हम एक्सपेरिमेंट इसको करते हैं, दोहराते हैं। तो चार तो चाहिए कॉनिकल फ्लास्क। दूसरा आपको यहां पर चाहिए भैया 0.1 मोलर के आई सॉल्यूशन, क्योंकि हम आयोडाइड की Reaction करवा रहे हैं किसके साथ, H2O2 के साथ करवा रहे हैं। तो आयोडाइड की Reaction H2O2 के साथ करवाने के लिए आयोडाइड का सोर्स भी तो चाहिए, तो वो सोर्स क्या है, वो है के आई सॉल्यूशन, ठीक है। तीसरा जो है वो आपको यहां पर चाहिए भैया 0.05 molar Na2S2O3 solution, this is known as hypo solution. तीसरी चीज आपको ये चाहिए, हाइपो सॉल्यूशन चाहिए। अब भाई यहां पर एक प्रिकॉशन है जो कि आपको ध्यान में रखना है, यहां से स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन भी बनता है कि भाई यहां पर जो हाइपो सॉल्यूशन है इसकी कंसंट्रेशन के आई से क्या होनी चाहिए, कम ही होनी चाहिए। ये पॉइंट है, आपको पूछेगा कि in the reaction of I minus with H two O two, ठीक है, the concentration of hypo solution should be less than K I, greater than K I, equal to K I, ऐसे स्टेटमेंट बना के दे देगा, ठीक है। तो इसकी कंसंट्रेशन कम ही होनी चाहिए, ये लास्ट में मैं आपको लिखवा दूंगा। चौथा जो पॉइंट है वो हमारे पास है भैया, इसमें और देखो क्या चाहिए आपको, इसमें चाहिए आपको starch solution. Starch solution, starch जो है ना वो आई टू के लिए काम में आता है, आई टू की टेस्ट करता है स्टार्च। और फिर इसके बाद में आपको चाहिए डिस्टिल्ड वाटर, डिस्टिल्ड वाटर। हालाँकि हम लैब में जब एक्चुअल में एक्सपेरिमेंट करते हैं ना तो वहाँ डिस्टिल्ड वाटर अवेलेबल नहीं होता, डिस्टिल्ड वाटर के नाम पर हम टूटी का पानी डाल देते हैं उसमें, है ना। तो फिर इसके बाद में हमें जो है वो और देखो क्या चाहिए, आपको चाहिए 2.5 molar H two S O four, H two S O four चाहिए। और H two S O four काम होगा, अ, का काम होगा मीडियम को एसिडिक करना, क्योंकि अभी मैंने कहा ना आपको एसिडिक मीडियम में Reaction होती है, ठीक है ना। फिर आपको भैया Reaction हो रही है एच टू ओ टू और के आई के बीच में, तो एच टू ओ टू भी चाहिए। तो यहां पर हम एच टू ओ टू की कंसंट्रेशन ले रहे हैं three percent H two O two, ठीक है। ये चार पांच चीजें आपको चाहिए, चार पांच तो क्या ज्यादा हो गई थोड़ी सी, है ना। तो ये सारी चीजें आपको चाहिए होगी। अच्छा, इसके अलावा measuring cylinder, volume measuring cylinder है, वो भी आपको चाहिए। अ, ये सारी चीजें लैब में मिल जाती है। आपको ये नहीं पूछेगा कि क्या क्या चाहिए, लिस्ट बताओ, ऐसा नहीं आएगा, है ना। अब आप देखना जरा कि यहाँ पर जो हमने कंसंट्रेशन ली है ना इनकी, जैसे ये point one, point zero five, two point five, three percent, ये कंसंट्रेशन आप कुछ अलग भी ले सकते हो, कोई भी कंसंट्रेशन हो सकती है, जो भी कंसंट्रेशन होगी क्वेश्चन जो है वो उसके अकॉर्डिंग या फिर एक्सपेरिमेंट में जो भी रिजल्ट मिलेगी वो उस कंसंट्रेशन के अकॉर्डिंग मिलेगी। यहां पर हमने ये कंसंट्रेशन ली है तो आपको जो भी रिजल्ट मिलेगा ना वो इसी कंसंट्रेशन के अकॉर्डिंग मिलेगा, ठीक है। तो I hope मेरी बात आपके समझ में आ रही होगी। अब आप देखना जरा कि मैंने कहा ना पूरा एक एक्सपेरिमेंट है, तो सबसे पहले हमने लिखा एम क्या है एक्सपेरिमेंट का, रिक्वायर्ड क्या क्या है। अब हम बात करेंगे भैया जी इसका कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक है। तो इसका कॉन्सेप्ट देखना पहले, फिर हम पढ़ेंगे प्रोसीजर कॉन्सेप्ट। तो मेरे भाई इसका कॉन्सेप्ट ये है कि आयोडाइड जो होता है वो खुद तो क्या होता है रिड्यूसिंग एजेंट, और जो हमारे पास एच टू ओ टू है वो क्या होता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो जैसे ही आप के आई सॉल्यूशन में एच टू ओ टू मिलाओगे तो एक ओ ए और आर ए की Reaction होगी, ठीक है ना। तो मैं ये बोलूंगा कि I minus is a reducing agent, reducing agent while H two O two is a oxidising agent, oxidising agent, ठीक है। तो भैया Reaction होगी I minus and both, and on reaction of both I two will be liberated, ठीक है। दोनों की Reaction से क्या होगी भैया आई टू निकलेगी। अब देखो कैसे, ये आई माइनस, ये एच टू ओ टू और मीडियम है एसिडिक इसलिए एच टू एस ओ फोर हमने लिया है, ये आई टू निकली और साथ में जो है क्या बना एच टू ओ। Reaction बैलेंस है नहीं बैलेंस है इससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अब भैया इस लिबरेटेड आई टू जो है ना, ये लिबरेटेड, अब आपने क्या कर रखा है उसमें हाइपो सॉल्यूशन भी मिला रखा है, तो this liberated I two, This I two will reacts with hypo solution. अब ये जो है ना हाइपो सॉल्यूशन के साथ Reaction करेगी। अब ये लिबरेटेड आई टू जो है वो हाइपो सॉल्यूशन के साथ Reaction करेगी। कैसे? कि I two plus N A two S two O three. अब हाइपो सॉल्यूशन के साथ Reaction होगा तो आई टू जो है वो वापस से आई माइनस और ये कन्वर्ट हो जाएगा S four O six minus two में, ठीक है। वापस से वही ओ ए और आर ए की Reaction होगी, ये जीरो से माइनस एक में जा रहा है तो ये तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और ये क्या हो गया, एक तरीके से रिड्यूसिंग एजेंट हो गया, ठीक है। अब देखो जी क्या होगा यहां पर, अब ये N A two S two O three, मैंने कहा ना इसकी कंसंट्रेशन आपको इस आई माइनस से कम लेनी है। ये आई माइनस कहां से आया, ये आई माइनस आया के आई से, this is, uh, from K I, है ना, source of this I minus is K I solution. तो ये आई माइनस तो आया है कहां से, के आई से। और मैंने अभी आपको कहा कि जो हाइपो सॉल्यूशन है इसकी कंसंट्रेशन के आई से कम होनी चाहिए। इसका रीजन ये है कि ये यहां पर लिमिटिंग रिएजेंट होगा कि इस आयोडीन और N A two S two O three में से यहां पर जो है वो हाइपो सॉल्यूशन हमारा लिमिटिंग रिएजेंट होगा। अब हाइपो सॉल्यूशन लिमिटिंग रिएजेंट है ना, तो थोड़ी देर में ये क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा यहां से हाइपो सॉल्यूशन। और अगर ये यहां पर खत्म हो गया तो भैया फिर भी अब ये खत्म हुआ है, ये खत्म थोड़ी ना हुआ है, ये खत्म नहीं हुआ तो ये Reaction तो चल रही है, और ये Reaction चल रही है तो आई टू अभी भी बन रही है यहां पर, अभी भी आई टू लगातार यहां पर क्या हो रही है, बन रही है। और जो एक्सेस आई टू है ना, जो एक्सेस आई टू है, है ना, excess, excess I two will reacts, will reacts with, जो एक्सेस आई टू है ना वो रिएक्ट करेगी एक तरीके से किसके साथ, अ, स्टार्च सॉल्यूशन, स्टार्च सॉल्यूशन, ठीक है। तो excess of I two react करेगी स्टार्च सॉल्यूशन के साथ, और स्टार्च के साथ Reaction होगी तो हम ये बोलेंगे कि भाई आई टू प्लस स्टार्च, जब इनकी Reaction होती है तो एक ब्लू कलर का कॉम्प्लेक्स बनता है, ब्लू कलर कॉम्प्लेक्स, ठीक है। और भैया ये ब्लू कलर का कॉम्प्लेक्स जितने टाइम में बना वो टाइम हमें नोट करना होता है। अब देखो ये तो इसका, अ, एक तरीके से क्या है, कंसेप्ट है कि हमें ये ब्लू कलर अपीयर होने में कि आपने H टू ओ टू मिलाया तभी तो Reaction स्टार्ट होगी ना, यहां से Reaction स्टार्ट हो रही है, तो H टू ओ टू मिलाने से लेकर ये ब्लू कलर आने तक जितना टाइम लगता है वो टाइम हमें नोट करना होता है। अच्छा, इसमें एक सबसे जरूरी चीज, आपको इसमें स्टॉप वॉच भी चाहिए, ये भी नोट कर लेना, ये बहुत जरूरी है। स्टॉप वॉच, घड़ी चाहिए एक। और इस Reaction को हम क्लॉक Reaction भी बोलते हैं। दिस Reaction, ये भी नोट कर लेना आप कहीं पर, this reaction is also known as clock reaction. Clock reaction क्यों बोलते हैं इसको, बहुत ही मजेदार चीज है। जब आप वास्तव में ये एक्सपेरिमेंट करते हो ना तो भैया जी जैसे ही यहां पर N A two S two O three खत्म हुआ वैसे ही क्या लिबरेटेड हो रही है, आयोडीन निकल रही है। अब ये आयोडीन तुरंत स्टार्च सॉल्यूशन के साथ Reaction करेगी, तो अचानक से जो सॉल्यूशन ट्रांसपेरेंट था अचानक से जो है ब्लू कलर प्रकट हो जाता है। जैसे हम बटन दबाते हैं लाइट चालू हो जाती है, ठीक ऐसे ही जो अचानक से ब्लू कलर, पूरा का पूरा सॉल्यूशन अचानक से ब्लू हो जाता है। तो इसको हम क्लॉक Reaction भी बोलते हैं, क्योंकि बहुत ही जरूरी चीज है, इसमें टाइम जो है वो ही तो हमें नोट करना है। तो ये तो है भैया जी इसका कंसेप्ट, है ना। अब ब्लू कलर से क्या होगा ये पूरा हम एक्सपेरिमेंटली समझने की कोशिश कर रहे हैं। देखो मैं तुम्हें पूरा बता देता हूं क्या होता है। थोड़ी सी क्लास लेंथी हो रही, कोई दिक्कत नहीं है, क्लास लंबी हो रही है तो आप यहां तक आए हो तो पूरी क्लास ही देखोगे, बीच में थोड़ी ना छोड़ोगे, क्योंकि बीच में छोड़ने से आपको कभी भी टारगेट मिलेगा नहीं अपना, जो भी आपका टारगेट है, है ना। नीट सोच के आए हो या जेई सोच के आए हो, ठीक है, कोई काम स्टार्ट करो ना तो उसको पूरा करके रहो, ठीक है ना, बीच में मत, या तो स्टार्ट ही मत करो, ठीक है, या फिर जो है वो उसको खत्म करके रहो कि भाई छेड़ दिया तो छोड़ना नहीं है और छोड़ दिया तो फिर वापस छेड़ना नहीं है, ठीक है ना। तो हमारे पास कंडीशन ऐसी है कि भाई इसका प्रोसीजर क्या होता है, है ना, मेथड, मैकेनिज्म, कि भाई ये एक्सपेरिमेंट करवाने का मेथड क्या है। अब ये समझते हैं एक एक चीज जो है हम सारी डिटेल में पढ़ेंगे। देखो जरा कि भैया मेथड ये है कि सबसे पहले हम चार, मैंने कहा ना चार फ्लास्क लोगे आप, है ना, तो हमारे पास चार फ्लास्क है। अरे यार थोड़ा सा इसको मैं थोबड़ा ठीक कर देता हूं इसका। तो कंडीशन ऐसी है, ये है मान लो फ्लास्क ए, ये है बी, ये है फ्लास्क सी और ये है भैया फ्लास्क डी, है ना। इसको आपको कुछ नोट नहीं करना है, कहने का मतलब ये बना लेना एक बेसिक से नॉलेज के लिए, बाकी इसमें कोई थ्योरी नहीं लिखाऊंगा, पूरा कंसेप्चुअल है तो आप इसको समझना। चार फ्लास्क हमने लिए, ठीक है। अब इन चारों में आपको क्या करना है, जो सॉल्यूशन मैं बता रहा हूं वो ऐड करना है और उसी सीक्वेंस में ऐड करना है, ठीक है ना। और देखो सबसे पहले आप क्या करोगे, इसमें पहले फ्लास्क में पांच एम एल के आई मिलाओगे, ठीक। दूसरे वाले फ्लास्क में आप दस एम एल के आई मिलाओगे, तीसरे में जो है वो आप बीस एम, अ, पंद्रह एम एल ले लेते हैं, यहां पर पंद्रह एम एल के आई, और चौथे में बीस एम एल के आई, ठीक है। चार हमने फ्लास्क लिए, तो आपको जो है वो ये सारे, अ, इसमें के आई मिलाना है। और जैसे जैसे इधर जा रहा हूं के आई का अमाउंट क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, ठीक है। फिर इसके बाद में अच्छा ये तो है वॉल्यूम ऑफ के आई, अभी हम एक डेटा काम में लेंगे one by volume of K I, ठीक है ना, उसकी भी बात करेंगे। फिर आप देखो इसमें आप क्या करोगे, के आई मिला दिया, के आई मिलाने के बाद इसमें मिलाओगे आप हाइपो सॉल्यूशन। अब जो हाइपो सॉल्यूशन है ना, वैसे तो आप इसकी कंसंट्रेशन कुछ भी रख सकते हो, लेकिन अगर आप एक्सपेरिमेंट करवा रहे हो तो यहां पर आपको हाइपो सॉल्यूशन की जो कंसंट्रेशन है ना, ये हम लेते हैं दस एम एल, कि सब में आपको क्या करना है दस दस एम एल। इसमें आपने दस एम एल हाइपो सॉल्यूशन मिला दिया N A two S two O three, यहां पर भी दस M L hypo solution N A two S two O three, यहाँ पर भी दस M L hypo solution N A two S two O three, है ना, और यहाँ पर भी दस एम एल आपने मिला दिया N A two S two O three, सब में दस एम एल मिला दिया, ठीक है। इसके बाद में आपको सब में दस M L H two S O four मिलाना है, है ना। या एक काम करते हैं कि भाई हाइपो सॉल्यूशन से पहले, हाइपो सॉल्यूशन हम बाद में मिलाएंगे, पहले H two S O four मिलाएंगे, फिर इसके बाद पानी मिलाएंगे। तो यहाँ पर दस M L H two S O four मिला दिया, यहाँ पर भी दस M L H two S O four, दस M L H two S O four और दस M L H two S O four, ठीक है, ये ऐड कर दिया। अब आप जो है वो पानी मिला दो, इसमें पानी मिलाऊंगा डिस्टिल्ड वाटर, और टोटल वॉल्यूम करना आपको कितना, हंड्रेड, तो टोटल वॉल्यूम हंड्रेड हो जाए, यहां पर कितना पंद्रह तो हो चुका है, तो यहां पर पचासी एम एल में मिलाऊंगा क्या पानी, एटी एम एल पानी, और यहां पर जो कितना आएगा seventy five M L water, और यहां पर कितना आ जाएगा सेवेंटी एम एल ऑफ वाटर। ये लो जी पानी मिला दिया सब में, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब आप इसमें मिला दो, अ, five M L starch, starch solution सब में, यहां पर भी पांच एम एल स्टार्च, ठीक है, यहां पर भी पांच एम एल स्टार्च और यहां पर भी पांच एम एल स्टार्च, ठीक है। अब आप सब में क्या करो, सब में आप मिला दो दस M L hypo N A two S two O three, दस M L N A two S two O three, दस M L N A two S two O three, दस M L N A two S two O three, ठीक है। अब एक चीज मैं बता देता हूं कि आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि सर ये जो हम सॉल्यूशन मिक्स कर रहे हैं ये क्या इसी सीक्वेंस में मिक्स करना है? बिल्कुल भाई, देखो जरा कि आप के आई और एच टू एस ओ फोर इनको जो है वो इसी सीक्वेंस में मिक्स करोगे, और टोटल वाटर का जो है वो आपको वॉल्यूम करना कितना, हंड्रेड, ठीक है। आप कोई और भी कंसंट्रेशन ले सकते हो, जैसे सब में जो है वो आपको टोटल वॉल्यूम डेढ़ सौ करना है तो सब में डेढ़ सौ कर दो, सब में टोटल वॉल्यूम दो सौ करना है तो दो सौ कर दो, उससे कोई दिक्कत नहीं। लेकिन ये जो सॉल्यूशन आप पानी मिला के जितना सॉल्यूशन बना रहे हो ना स्टार्च और हाइपो मिलाने से पहले, इसका अमाउंट सब में, इसका वॉल्यूम सब में क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। बाकी इन दोनों को कैसे भी मिला दो, आपस में मिक्स करके मिला दो तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा स्टार्च और हाइपो सॉल्यूशन को। सबसे लास्ट में जो चीज ध्यान में रखनी है वो हम करेंगे H two O two add, है ना। अब यहां पर आप क्या करोगे, दस एम एल मिला दो भैया जी एच टू ओ टू का, सब में दस दस एम एल, यहां पर भी दस M L H two O two add कर दो, और यहां पर भी दस M L H two O two add कर दो, और यहां पर भी दस M L H two O two add कर दो। सब में आपने दस दस M L H two O two add कर दिया। अब जैसे ही आप H two O two add करोगे ना तो Reaction स्टार्ट होगी। हमारे पास के आई से क्या मिला, I minus, H two O two reaction हुई, आई टू निकली और एच टू ओ बना, ये Reaction. यहां से जो आई टू निकली, अब ये Reaction करेगी किसके साथ, हाइपो के साथ, N A two S two O three, ये कन्वर्ट हुआ आई माइनस और साथ में S four O six minus two, ठीक है। और यहां पर ये तो लिमिटिंग रिएजेंट है, तो ये तो क्या है, एक्सेस में है, तो एक्सेस ऑफ आई टू, है ना, एक्सेस ऑफ आई टू, तो ये Reaction करी किसके साथ, स्टार्च के साथ, और क्या बना, ब्लू कलर बना, ब्लू कलर कॉम्प्लेक्स ये बना भैया, ब्लू कलर का कॉम्प्लेक्स बन गया। अब समझना जरा ध्यान से, है ना, कि भाई जैसे ही यहां पर ब्लू कलर का कॉम्प्लेक्स बना, हम क्या करेंगे कि जैसे ही आपने इस वाले फ्लास्क में H2O2 मिलाया, तो H2O2 मिलाते ही आपने घड़ी चालू कर दी कि भाई ये तो फ्लास्क है, बाकी सारी चीजें मिला के रेडी रख रखी है, ये H2O2 मिलाया, H2O2 मिलाते ही घड़ी चालू कर दी, और घड़ी चालू करके इस ब्लू कलर को दिखने में जो टाइम मिलता है ना, वो टाइम जो है वो आपने नोट कर लिया कि घड़ी चालू करी, चालू करते ही जो है वो आपको जो है वो थोड़ी देर में ब्लू कलर दिखेगा। कब दिखेगा? पहली Reaction से लगातार I2 निकल रही है, जैसे ही दूसरी Reaction कंप्लीट होगी, है ना, क्योंकि ये लिमिटिंग रिएजेंट है, वैसे ही यहां से निकलने वाली I2 तुरंत अब स्टार्च के साथ Reaction करेगी, और स्टार्च के साथ Reaction करते ही ब्लू कलर दिखेगा, और ब्लू कलर दिखते ही घड़ी बंद कर दी, टाइम नोट कर दिया। अब एक्सपेरिमेंटली यहां यह देखा जाता है कि जब आप ये डेटा काम में लेते हो ना, ये डेटा, तब जो है वो यहां पर जो टाइम मिलता है ये होता है अप्रोक्सीमेटली 265 सेकंड। ये जो डेटा मैं बता रहा हूं ये एक्सपेरिमेंटल डेटा है मेरे भाई, एक्सपेरिमेंटल है, ठीक है। फिर जो है वो ऐसा ही यहां पर दूसरे वाले फ्लास्क में जैसे ही H2O2 add किया, टाइम नोट किया, तो टाइम नोट करने पर एक्सपेरिमेंटली ये देखा जाता है ये अप्रोक्सीमेटली आता है 138 सेकंड। यहां पर भी ऐसा ही किया, टाइम नोट किया, तो ये देखा जाता है 96 सेकंड, और यहां पर टाइम मिलता है आपको 74 सेकंड। ये है भैया, ठीक है। आप एक चीज देखना जरा कि जैसे जैसे हम इधर से इधर जा रहे हैं, जो टाइम है ब्लू कलर दिखने में वो क्या हो रहा है, वो कम हो रहा है। अब टाइम यार कम हो रहा है तो टाइम कम होने का मतलब क्या है, आप समझना जरा कि भाई इधर से इधर गया तो आप देखो Ki का जो अमाउंट है ना, Ki का अमाउंट इनमें क्या हो रहा है, लगातार बढ़ रहा है। इधर से इधर जा रहा हूं तो iodide ion की कंसंट्रेशन बढ़ रही है, तो कंसंट्रेशन बढ़ी, कंसंट्रेशन बढ़ी, ठीक है। तो भैया यहां पर I2 तेजी से निकली होगी, और तेजी से निकली तो ये Reaction तेजी से कंप्लीट हुई होगी। ये Reaction जितनी जल्दी कंप्लीट होगी यहां पर ब्लू कलर उतना ही जल्दी आएगा। तो इसका मतलब यह है कि भैया पहले वाले में आप देखो आयोडीन की कंसंट्रेशन सबसे धीरे है, सबसे कम है, यहां कंसंट्रेशन सबसे कम है, इसका मतलब पहले वाले में जो Reaction है वो धीरे धीरे आराम से स्लोली स्लोली Reaction हो रही है। ये वाली Reaction स्लो होगी, यहां से I2 slow निकलेगी, ये स्लो निकलेगी तो नीचे वाली Reaction दूसरी Reaction अपने आप ही क्या हो गई, स्लो हो गई, और ये Reaction स्लो होगी तो भैया ये Reaction अपने आप ही स्लो होगी, ब्लू कलर दिखने में टाइम लगेगा। तो यहां से साफ दिख रहा है कि जैसे जैसे एक तरीके से आयोडाइड की कंसंट्रेशन इंक्रीज हो रही है, हम बोल सकते हैं कि भैया जी एक तरीके से रेट ऑफ Reaction क्या हो रही है, इस Reaction की रेट बढ़ रही है, इसीलिए ब्लू कलर दिखने में जो टाइम लग रहा है ना वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है। क्लियर है बात? तो ये है अपने पास एक तरीके से एक्सपेरिमेंट। अब इसमें जो है ना आपके मन में ये सवाल होगा कि सर देखो स्टार्च और हाइपो ये दोनों उसी सॉल्यूशन में रखे हैं, तो ये जो I2 है ना, ये इसने पहले इसके साथ Reaction क्यों किया, पहले स्टार्च के साथ Reaction क्यों नहीं किया? भैया हर एक रिएजेंट की स्ट्रेंथ अलग होती है। कि जैसे मान लो एक सॉल्यूशन है अपने पास C S three, C O O H और एच सी एल का, ठीक है। अब इसमें मैं एन ए ओ एच मिलाता हूं तो एन ए ओ एच पहले किसके साथ Reaction करेगा, एच सी एल के साथ करेगा ना। जब एच सी एल का मामला निपट जाएगा तो बारी आएगी किसकी, एसिडिक एसिड की। ठीक ऐसे ही जो है वो क्यों, क्योंकि दोनों की स्ट्रेंथ अलग-अलग है। तो यहां पर हर एक रिएजेंट की स्ट्रेंथ अलग होती है, इसलिए जो आई टू है वो पहले किसको निपटाएगा, पहले हाइपो को निपटाएगा, और हाइपो पूरा खत्म तो बारी आएगी किसकी, स्टार्च की, ठीक है। तो भैया ये है अपने पास एक्सपेरिमेंट। अब इसमें जो है ना, इसलिए इसको बोलते हैं क्लॉक Reaction, कि भाई यहां पर जो घड़ी का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है, और ये एक्सपेरिमेंट बार-बार करवाते हैं और इसी से हमें पता चलता है कि भैया एक तरीके से आप आई माइनस की कंसंट्रेशन बढ़ाओगे तो यहां पर रेट ऑफ Reaction क्या होगी, बढ़ेगी। I hope मेरी बातें आपके समझ में आ रही होगी। अब इसमें देखो कि कौन सी चीजें आपको ध्यान में रखनी है। ये तो मेथड हो गया, उम्मीद करते हैं आपने नोट कर लिया होगा अच्छे से। एक टेबल जो है ना वो हम यहां पर बनाएंगे, टेबल के बाद में एक ग्राफ भी यहां से हम बनाते हैं और फिर प्रिकॉशंस, और फिर बात करेंगे हम यहां से थ्योरेटिकल अगर क्वेश्चन बनेगा तो कैसे बनेगा, देखना। हाँ जी, कि भैया जी कंडीशन ऐसी है कि हमारे पास यहां पर तो हम ले रहे हैं सबसे पहले वॉल्यूम ऑफ के आई, ठीक है। यहां पर है हमारे पास फ्लास्क, ठीक है, जैसे ए फ्लास्क हो गया, फिर बी हो गया, फिर सी हो गया, डी हो गया, ठीक है। तो फ्लास्क ए में आपने कितना पाँच एम एल लिया, ये दस एम एल, ये पंद्रह एम एल, और यहां पर आपने कितना लिया ट्वेंटी एम एल, ठीक है। यहां पर एक चीज हम लिख रहे हैं one by V of K I, है ना, कि वॉल्यूम का इनवर्स, है ना। तो भैया वन बाई वी, ये तो वन बाई फाइव कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट टू हो जाएगा, ये जीरो पॉइंट वन हो जाएगा, ये वन बाई फिफ्टीन ये होता है zero point zero six six, और one by twenty zero point zero two. देख लो जरा, इतना ही होगा ना, जीरो पॉइंट जीरो टू नहीं जीरो पॉइंट जीरो फाइव, है ना। ये हो गया अपने पास वन बाई वी. फिर भैया इसमें आपने कितना, अ, कौन सा मिलाया है ये हम देख लेते हैं। H two S O four, volume of H two S O four, आपने कहाँ पर कितना वॉल्यूम काम में लिया है ये हम देखेंगे। तो volume of H two S O four, यहाँ पर कितना एम एल आपने मिलाया, तो सब में जो है वो हमने एच टू एस ओ फोर का, अ, सेम अमाउंट मिलाया, दस एम एल मिलाया है, दस एम एल, यहाँ पर भी दस एम एल, यहाँ पर भी दस एम एल और यहाँ पर भी दस एम एल। फिर वॉल्यूम ऑफ वाटर, ठीक है, तो यहाँ पर कितना वाटर आपने मिलाया, तो यहाँ पर सेवेंटी फाइव एम एल मिलाया, यहाँ पर आपने अस्सी एम एल पानी मिलाया, है ना, अ, अस्सी नहीं, हाँ बिल्कुल और पहले में 10 और 5 15, तो टोटल कितना करना, 100 करना था ना। यहाँ पर कितना हो गया, यहाँ पर आप ऑलरेडी जो है वो 25 हो चुका है। अरे यार यहाँ तो 85 मिला है ना, 85, 85 एम एल, और यहाँ पर 75 एम एल, और यहाँ पर कितना 70 एम एल, क्योंकि टोटल वॉल्यूम कितना करना है, 100 करना है। आप चाहो इनके अकॉर्डिंग कोई और डेटा भी ले सकते हो, बस जो टाइम लग रहा है ना वो क्या आ जाएगा, सब में अलग-अलग आ जाएगा। अब क्योंकि ये एक्सपेरिमेंटल है तो हम ये डेटा काम में ले रहे हैं। फिर इसके बाद में आप देखो वॉल्यूम ऑफ वाटर के बाद में आपने क्या ऐड किया, volume of starch, starch solution. तो सब में 5 एम एल स्टार्च आपने मिला रखा है, 5 एम एल, यहाँ पर भी 5 एम एल और यहाँ पर भी 5 एम एल, ठीक है। फिर स्टार्च के बाद में volume of hypo N A two S two O three, तो दस दस एम एल सब में अपने हाइपो मिलाया है, 10 एम एल, ये भी 10 एम एल और ये भी कितना है 10 एम एल, 10 एम एल हाइपो मिला दिया। फिर इसके बाद में सबसे लास्ट में आपको मिलाना है एच टू ओ टू, ठीक है। तो एच टू ओ टू का 10 M L, H two O two का 10 एम एल और 10 एम एल और ये भी 10 एम एल, ठीक है। और फिर सबसे, अ, इंपॉर्टेंट चीज, time to appear, time to appear blue colour. तो यहाँ पर जो कितना टाइम लगा, 265 के आसपास सेकंड, यहाँ पर आपको लगा 138 सेकंड, यहाँ पर लगा 96 सेकंड और यहाँ पर 74 सेकंड के अप्रॉक्स, ठीक है। तो भैया ये है हमारे पास एक टेबल, याद करो जब प्रैक्टिकल करते हैं हम तो इस तरीके से एक टेबल बनाते हैं ना, तो बिल्कुल ये टेबल वही है। और टेबल से जो है वो हमें, हम यहाँ पर लिखेंगे कि भाई यहाँ साफ आपको दिख रहा है कि एक तरीके से आप अगर कंसंट्रेशन इंक्रीज कर रहे हो के आई की, तो जो ब्लू कलर अपीयर होने में जो टाइम लग रहा है ना वो क्या हो रहा है, वो डिक्रीज हो रहा है। तो टाइम डिक्रीज हो रहा है, इसका मतलब Reaction तेजी से हो रही है, ठीक है। और Reaction तेजी से हो रही है तो बस यही हमें स्पष्ट करना था, यही हमें कंक्लूजन निकालना था। तो मैं यहाँ पर, अ, लिख देता हूँ ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन, ठीक है, कि on increasing the concentration of I minus, या तो ऐसे बोल दो या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हो, आपने वन बाई वी की वैल्यू लगातार क्या करी है, हर एक फ्लास्क में लगातार डिक्रीज करी है, है ना, या on decreasing one by V of I minus, ठीक है, time to appear blue colour decreases, so rate of reaction, so rate of reaction between I minus and H2O2 will increases, ठीक है। तो भैया यही हमें क्या करना था, प्रूव करना था, जो कि एक्सपेरिमेंटली हमने क्या कर दिया है, प्रूव कर दिया है, है ना। अब समझना कि इसमें कौन सी चीजें आपको ध्यान में रखनी होती है, एक्सपेरिमेंट में क्या बातें आपको ध्यान में रखनी होती है। तो इसमें दो तीन पॉइंट है जो कि आपको ध्यान में रखने हैं, प्रिकॉशंस। देखो जी, हाँ जी भाई, प्रिकॉशंस, ठीक है। तो भैया देखो प्रिकॉशंस क्या है। सबसे पहली बात तो यही है कि आप जितने भी सॉल्यूशन काम में लेते हो, चाहे वो हाइपो सॉल्यूशन हो चाहे वो के आई सॉल्यूशन हो, फ्रेशली प्रिपेयर्ड होने चाहिए। और फ्रेशली प्रिपेयर्ड जो है वो इसलिए क्योंकि आपको रिजल्ट जो है वो ज़्यादा एक्यूरेट मिलते हैं। वो कोई भी सॉल्यूशन कई लंबे टाइम तक पड़ा रहता है तो वो अपने आप जो उसका क्या होता रहता है, डिकम्पोजिशन होता रहता है। तो जितनी कंसंट्रेशन उस पर लिखी होती है वास्तव में सॉल्यूशन में उतनी कंसंट्रेशन अवेलेबल नहीं होती है। हम कोई भी एक्सपेरिमेंट, ये प्रिकॉशन यहां पर ही नहीं, किसी भी एक्सपेरिमेंट में हमेशा ध्यान रखते हैं, ठीक है ना। तो only freshly prepared, prepared KI solution and hypo solution should be used, should be used, ठीक है। दूसरा जो है वो मैंने अभी आपको कहा ही था कि भाई जो हाइपो की कंसंट्रेशन है वो केआई से क्या रखनी है, कमी रखनी है। तो concentration of hypo solution should be less than, should be less than KI solution. अब ऐसा क्यों है, है ना? ऐसा इसलिए है क्योंकि आप देखो जरा कि अभी हमने जो है वो, तो देखो यहां पर जो है अगर आपने मान लो हाइपो सॉल्यूशन ज्यादा ले लिया है ना, तो होगा ये कि भैया जी हमारे पास यहां पर तीन Reaction हो रही है, ठीक है। सबसे पहली Reaction तो हो रही है किसके बीच में, H two O two और आई माइनस के बीच में। तो I minus H two O two is converting into I two और साथ में क्या बन रहा है, एच टू ओ। फिर यहां से आई टू अगर निकलती है तो ये आई टू Reaction करेगी हाइपो के साथ, N A two S two O three is converting into I minus S four O six minus two. और फिर ये अगर लिमिटिंग रिएजेंट है तो तीसरी Reaction होगी I two plus starch blue colour, तो Reaction होगी ना। अब अगर मान लो यहां पर आपने हाइपो की कंसंट्रेशन ज्यादा ले ली, अगर ये कंसंट्रेशन ज्यादा है तो आप देखो ये Reaction कभी कंप्लीट होगी नहीं। क्यों? क्योंकि ये अवेलेबल है, ये लिमिटिंग रिएजेंट अगर नहीं होगा तो यहां से जो भी आई टू निकलेगी ये लगातार इसके साथ Reaction करती जाएगी। और अगर लगातार आई टू इसके साथ Reaction कर रही है तो भैया ये Reaction कभी स्टार्ट नहीं होगी, क्योंकि स्टार्च की बारी पहले नहीं आ सकती ना, आई टू पहले हाइपो के साथ Reaction करेगा, इसके बाद स्टार्च की बारी आएगी, ये Reaction स्टार्ट ही नहीं होगी, आपको कभी ब्लू कलर दिखेगा ही नहीं। तो कंडीशन ये है कि हाइपो सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन आपको के आई से कम लेनी है ताकि वो लिमिटिंग रिएजेंट हो जाए और ये Reaction एक सर्टेन टाइम में कंप्लीट हो जाए। इसके बाद में जो है वो हम क्या करेंगे, तुरंत ये Reaction कंप्लीट होते ही ब्लू कलर आ जाएगा, ठीक है। तीसरी कंडीशन ये है कि स्टार्ट स्टॉप वॉच, Just after, just after addition of H2O2, ठीक है भैया, ये कई बार पूछ लेता आपको, जैसे स्टेटमेंट में क्वेश्चन दे दिया आपको, है ना, कि भाई in, uh, the reaction of I minus with H two O two, है ना, the stop clock, uh, clock should be started, ठीक है, चार ऑप्शन दे दिए, just before addition of H two O two, just after addition of H two O two, है ना, with addition of H two O two. तो क्या करना चाहिए भैया, जस्ट आफ्टर स्टार्ट करना चाहिए, क्योंकि जैसे ही आप मिलाओगे H two O two, H two O two मिलाते ही Reaction स्टार्ट होगी, और इस Reaction की काइनेटिक स्टडी करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जस्ट मिलाते ही जो है वो एक तरीके से, अ, स्टॉप वॉच स्टार्ट करनी है, ठीक है ना। और ये तीन चार पॉइंट है जहां से थ्योरेटिकल क्वेश्चन पूछ सकता है। ग्राफ जो है वो भी यहां पर हमें एक ध्यान में रखना है, जैसे ग्राफ, ठीक है, तो यहां पर ग्राफ जो है ना वो हम बना रहे हैं, इधर तो है time to appear blue colour, ठीक है, और दूसरी तरफ हमारे पास है one by V of K I, ठीक है। तो भैया यहाँ पर जो है वो वन बाई वी की वैल्यू जीरो होगी, यहाँ पर, अ, कितनी होगी, जीरो पॉइंट वन हो जाएगी, जीरो पॉइंट टू, फिर zero point three, zero point four, इस तरीके से वन बाई वी, ठीक है, जीरो पॉइंट फाइव, ये एक तरीके से इधर से इधर जाएगा तो वन बाई वी की वैल्यू क्या होगी, बढ़ेगी। और अभी हमने देखा था कि वन बाई वी की वैल्यू अगर जो है वो कम होगी तो लगने वाला टाइम जो है, जैसे पहले वाला था है ना, उसमें 200 कितना लग रहा था, 265 सेकंड, वहां पर वन बाई वी की वैल्यू सबसे क्या थी, ज्यादा थी, ठीक है। तो जैसे जैसे एक तरीके से वन बाई वी की वैल्यू बढ़ेगी, लगने वाला टाइम भी क्या होगा, बढ़ेगा। जैसे पॉइंट फाइव पर जो वो यहाँ पर टाइम सबसे ज्यादा होगा, फिर अगर कंसंट्रेशन जो वन बाई वी की थोड़ी सी कम कर दी तो लगने वाला टाइम थोड़ा सा कम हो जाएगा, फिर थोड़ा सा और कम, थोड़ा सा और कम, इस तरीके से जो ग्राफ आएगा ना वो ऐसा आएगा, स्ट्रेट लाइन, इस तरीके का ग्राफ आएगा दोनों के बीच में, कि टाइम जो लगता है वो और वन बाई वी के बीच में ग्राफ जो है वो इस तरीके का आएगा। जो डेटा मैंने आपको दिया था ना, उस डेटा से भी आप ग्राफ प्लॉट करोगे तो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये था भैया, ये टॉपिक इस साल नीट में अलग से जो है उसको मेंशन किया गया है, तो उम्मीद करते हैं नीट या जेई में क्वेश्चन जो है यहाँ से बिल्कुल पूछा जाना चाहिए, है ना। और बाकी जो है वो सारे देखो अब तक हमने सब कुछ कवर कर लिया है काइनेटिक्स में। अब काइनेटिक्स में जो है वो आर्हेनियस इक्वेशन और कोलिजन थ्योरी बाकी है, ये हम, अ, नेक्स्ट क्लास और उससे नेक्स्ट क्लास में जो है ऑलमोस्ट कवर कर लेंगे, ठीक है। उम्मीद करते हैं क्लास आपको समझ में आई होगी। और भैया यहाँ तक अगर आप टिके हुए हो, यहाँ तक आए हो, तो भैया जी अब सब्सक्राइब तो जो है वो बनता है, और दूसरा, अ, चैनल को शेयर करना भी बनता है, क्योंकि जल्दी से जल्दी हमें बहुत ज़्यादा बच्चों तक पहुंचना है। और भाई किसी भी बच्चे का सिलेक्शन chemistry की वजह से नहीं रुकना चाहिए, अपना ये मोटो है, चाहे वो जेई का हो चाहे वो नीट का हो। क्लियर है बात? तो भाई शेयर करो चैनल को, और आप चैनल पर व्हाट्सएप चैनल भी अपना है तो उसके थ्रू भी जुड़ सकते हो, Telegram, Telegram के चैनल के थ्रू भी जो है वो आप जुड़ सकते हो। वहाँ पर मैं इस तरह के अपडेट जो भी होंगे वो मैं डालता रहता हूँ, चाहे वो एग्जाम से रिलेटेड कोई भी टॉपिक हो, चाहे वो जो है वो एग्जाम से रिलेटेड लेकर कोई स्पेसिफिक अनाउंसमेंट हो, तो आप Telegram और व्हाट्सएप पर भी जो है मेरे से जुड़ जाए, ठीक है ना। और दोनों का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, है ना। यहाँ से हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए खूब ध्यान रखें अपना, खूब पढ़ाई करें, ठीक है, मन लगा के पढ़ाई करें। मिलते हैं अगली क्लास में, थैंक यू।